नमाशकार साथियों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो मैं आज बात करने वाला हूँ SSC CPU वेकंसी के बारे में साथियों आप सभी जानते हैं जो SSC की जो सबसे अदर पूर वेकंसी हैं उसमें सबसे पहले सीजियल आता है फिर सीपी और फिर छी अचसल आता है और कहें तेंथ लिपल पी बात कीजास आता है लेकिन दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं चाहिए सबसे बात करने वाले हैं आज की बात करेंगे कि SSC CPU की इंगलिस की रायरी हमारे क्या होनी चाहिए आप सभी जानते हैं जो SSC CPU का एक्जाम होता है वो बेसिक्ली डियपेंड होता है इंगलिस सब्जेक्ट में क्यूंकि आप सरान रहे हैं कि MEMES में जो एक्जाम होता है वह सिर्फ Ynglish सब्जेक्ट का ही होता है और 200 CS बात कर गेंगिकनाaca तो साथियों कहीं न कहीं, जब questions का number भढ़ता है, तो questions की variety भी बढ़ जाती है, अगर हम CGL की बात के बें साथियों, उसके peak exam में 25 questions आते हैं, वहीं CPU की बात की जाए तो उसमें 50 questions आते हैं, और जब 25 questions की बात आ जाती है साथियों, तो examiner को इस तरीके का मौका नहीं मिलता है कि question की variety को बना सके, लेकिन जब 50 questions की बात आ जाती है साथियों, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमको vocab कैसे तयार करनी है, सबसे best vocab की book मैंने पहले भी दो वीडियो बना रखे, आप लोगो ने नहीं देखा है, तो उसको link आपको description में लेगे देखिएगा, औ और वो book है, आपका black book of English vocabulary साथियों, इसका review मैंने पहले भी किया है, इसके काफी अच्छे से मैंने review किया, आप वीडियो देखिएगा, आपको link इसका description मिलेगा, तो दोस्तों ये book जो है, इसमें previous year के सारे questions की compilation है, जितने vocab, ask, sse, cgl, cpo, chsl, selection phase, phase element, सब में आपके जितने साथियों, इसमें अलग से दिये गए है, साथ ही साथ, चौदा सो आपके synonym, चौदा सो एंटानिम, चौदा सो वन वर्ड और चौदा सो आपके medium phrases दिये गए हैं, साथियों, तो आपको अभी क्या करना है, जो आपके 200 most repeated हैं, साथियों, उनको अभी नहीं याद करना है, उ साथियों, और आपके जो फ्रेजल बारे में उनको भी आपको याद करते चलना है, क्योंकि अगर आप 50-50 याद करेंगे, तो अभी देखा जाए, मोटा मोटा हमारे एक्जाम में लगवद 30 दिन का समय, अगर हम 50-50 पाइड करेंगे, तो पंदरा सो याद हो जाएंगे, ज आप सुबह उनको रिवाइज कर लीजिए, या फिर अगर आपको कल्सुबह जाएंगे, तो आज साम को रिवाइज कर लीजिए, साथियों, इस तरीके साब इसको रिवाइज कर सकते हैं, लेकिन आपको एक चीज जो सबसे अधर ध्यान रखनी है, जो इसमें आपके पूर आपको जो आपको जो कुछ आइसे मेरे साथ ही होंगे, जो कि एवल 200 रिपीटिट आर करते होंगे, लेकिन आपको आप यह देखिए कि जब नमबर आफ वेराइटी जादा है, और अगर वेराइटी अच्छी है, तो इसके लिए हम को प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, इसक प्री एक्जाम को कर रहे हैं, तो उसमें वोकाइब की जो 25 से 26 क्वेशन आते हैं साथ ही, उनके लिए यह बुक पैयास किया है, आप मैंसे जितने भी भाई, अगर CPO की एक्जाम के तयारी कर रहे होंगे, आप सभी ज्यादा तर यही बुक फॉलो कर रहे होंगे, जिनके कॉमें चेक्शन में जरूब आएगा, इसके अलावा, आप के पेश पलटते हैं साथियों यहां पर पूरा इंडेक्स मिल जाता है, जिसमें आपके कुछ थियों वर्ड होते हैं, वो दिये गए हैं, कुछ ऐसे वर्ड होते हैं, जो फोब्य पे डिपेंड होते हैं, कुछ जो मानिया पे डिपेंड होते हैं, इसके लागा, सिनावनिमेंट, स्पेलिंग, आपको वही आद करने साथ हैं, जो जो मोस्ट रिपीट हैं, क्योंकि एससे के एग्जाम में जो बार बार एक ही प्र आप करने की जरूवत नहीं है, और साथियों वोकाइब की बात की जाए तो वो कयाब का जुगार्वा CC बुक से हो सकता है आपके SSC, CPO, CGL, CHSL, MTS, SELECTION FACE, QG11, के जितने भी exam होते हैं यह पिर कोई भी a-sa State exam जिसमें English आती है उसे सभी exam के लिए यह बुक पैना सिया है English के लिए साथ ही हो तो यह बुख मुझे बहुत पसंद है और इसके सारी वोकाव मैं याद करने का पूरा कोशिस करता हूं कि इसके जितने वोकावे मेरे इक दम जुबान बने की साथ हूं कि इसकी वोकावे डारेक्ट इक्जाम में देखने को आपको मिलते हैं तो इस वीडियो के रिकाइडिंग आपके कोई और डाउट बसती है तो आप में कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा इसके अलावा SSC CPO 2030 का जो एक एक ऐसे पारचुनिटी है जो आप देखे के वल चार महिने में बैकनसी क्लियर कराई जा रही है अगर दिसंबर में इसक साथियों SSC CPO 2030 का तो मेरा भी टार्गेट SSC CPO ही है तो हम सभी मिलकर आगे बढ़ें को रिक्जाम देंगे तो साथियो इस वीडियो को बारे उपनी रहा है में जरूर दीजेगा जितने भी मेरे भाई एकर फ्रेशा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा सिर